Hello friends, welcome to our YouTube channel. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे प्रीमियर लीग के मैच के बारे में जो गाइस खेला जाएगा यहाँ से टॉटनहम हॉटस्पर और आर्सेनल के बीच में होने वाले इस मैच के बारे में। तो गाइस इस वीडियो में इन दोनों टीमों के हर एक प्लेयर्स के बारे में फुल डिटेल्स में हम बात करेंगे। बस आप वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना और ध्यान से देखना, ओके। तो अब हम नजर डालते हैं इन दोनों टीमों की पॉइंट टेबल पर। और हाँ दोस्त, इस मैच की जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको हमारे Telegram Channel पर मिल जाएगी। Telegram Channel का लिंक मैंने टॉप के कॉमेंट और इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, वहाँ से आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो, ओके। तो चलिए अब हम नजर डालते हैं सीधे इन दोनों टीमों की पॉइंट टेबल पर।
तो guys Tottenham Hotspur Premier League में फिलहाल के टाइम पर फिफ्थ पोजीशन पर है। वहीं पर बात करें आर्सेनल फिलहाल के टाइम पर फोर्थ पोजीशन पर है। तो गाइस दोनों टीमों की जो पोजीशन है वो ऑलमोस्ट सेम लेवल की देखने को मिलती है। तो गाइस अब बात आती है कि इन दोनों टीमों में से हम किस टीम को अपनी ड्रीम इलेवन टीम के लिए एक फेवरेट टीम मान चलें। तो गाइस मैं फिलहाल के लिए टोटेनहम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। क्यों? क्योंकि ये मैच है इस टीम के होम ग्राउंड में और ये टीम जब भी अपने होम ग्राउंड में आर्सेनल के सामने मैच खेलती है या तो मैच को विन करती है या मैच को ड्रॉ खेलती है, लेकिन इस टीम के सामने जल्दी से मैच को लॉस नहीं करती। तो इसीलिए मैं टोटेनहम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन गाइस हम बात करेंगे जब ये दोनों टीमें आपस में हेड टू हेड मैचेस खेलती हैं तो किस तरह का परफॉर्मेंस देखने को मिलता है इन दोनों टीमों की ओर से, और वहां से भी क्लियर ही हो जाएगा कि कौन सी टीम इस मैच में क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है हमारी समोली टीम क्रिएट करने के लिए ड्रीम इलेवन पर। तो नजर डालते हैं इन दोनों टीमों का हेड टू हेड मैचेस पर। तो गाइस इन दोनों टीमों के बीच में लास्ट पांच हेड टू हेड मैच खेले गए, जिनमें से टोटेनहम ने इस टीम के सामने तीन मैच विन किए हैं और दो मैच लॉस भी किए हैं। Attacking wise one point four goal per match score किया, लेकिन डिफेंस से one point two goal per match score concede किया। कहने का मतलब जब भी टोटेनहम इस टीम के सामने मैच खेलती है तो प्रत्येक मैच में कम से कम तो एक और कभी कभी तो इस टीम सामने पर मैच में दो गोल भी स्कोर कर देती है। लेकिन डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं इस टीम सामने पर मैच में एक और कभी कभी तो दो गोल तक कंसीड कर देती है। तो परफॉर्मेंस अगर अटैकिंग वाइज देखा जाए तो काफ़ी शानदार है और डिफेंस भी कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देता है। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच इन दोनों टीमों के बीच में खेला गया उस मैच को आर्सेनल अपने होम में इस टीम के सामने थ्री वन से विन कर गई। अटैकिंग वाइज आर्सेनल ने उस मैच में तीन गोल किए लेकिन डिफेंस से एक गोल कंसीड किया। लेकिन उससे भी मुकाबला फिर इन दोनों टीमों के बीच मैच हुआ और उस मैच को टोटेनहम अपने होम में इस टीम के सामने वन जीरो से विन की। लेकिन उससे भी मुकाबला फिर इन दोनों टीमों के बीच मैच खेला गया, लेकिन वो मैच भी आर्सेनल के होम में हुआ था और आर्सेनल ने उस मैच को भी टू वन से विन कर लिया। लेकिन उससे पिछले दो मैच इन दोनों टीमों के बीच में और खेले गए और दोनों मैच टोटेनहम ने अपने होम में खेले और दोनों मैच को काफी अच्छे तरीके से विन भी किया, दो गोल पर मैच स्कोर किया, लेकिन डिफेंस से सिर्फ एक ही गोल कंसीड किया। तो परफॉर्मेंस अगर टोटेनहम का होम में देखा जाए तो इस टीम के सामने वो काफी शानदार रहा है। अटैकिंग वाइज ये टीम प्रत्येक मैच में इस टीम के सामने गोल करती है, लेकिन डिफेंस से प्रत्येक दो मैच में सिर्फ एक ही गोल कंसीड करती है। तो परफॉर्मेंस अटैक से लेकर डिफेंस तक टोटेनहम का अपना होम में काफ़ी शानदार रहता है इस टीम के अगेंस्ट में। तो इसीलिए मैं टोटेनहम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूं। लेकिन गाइस हम बात भी करेंगे इन दोनों टीमों जो करंट फॉर्म है उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल के टाइम जो परफॉर्मेंस है हम एक बार उस पर भी नजर डालते हैं। तो गाइस टोटेनहम ने करंटली खेले हैं छः मैच, जिनमें से दो मतलब तीन मैच इस टीम ने विन किए, दो मैच ड्रॉ खेले, सिर्फ एक ही मैच लॉस किया। Attacking wise two point two goal per match score किया, लेकिन डिफेंस से zero point seven goal per match score concede किया। कहने का मतलब ये टीम प्रत्येक मैच में कम से कम तो एक और कभी कभी तो टीम पर मैच में दो या तीन या चार गोल तक भी स्कोर कर देती है, लेकिन डिफेंस ये टीम जल्दी से गोल कंसीड नहीं करती। एक बेहतर टीम के सामने ही पर दो मैच में सिर्फ एक ही गोल कंसीड करती है। तो परफॉर्मेंस अगर रिसेंटली देखा जाए तो टोटेनहम का काफी शानदार है अटैक से लेकर डिफेंस तक। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच टोटेनहम लिवरपूल के सामने वन वन से मैच को ड्रॉ खेली, अटैकिंग वाइज एक गोल किया लेकिन डिफेंस से भी सिर्फ एक ही गोल कंसीड किया। और उससे भी मुकाबले लीसेस्टर सिटी के सामने टीम थ्री वन से विन की और एक मैच इस टीम ने डिफेंसिव वाइज ड्रॉ भी खेला और एक मैच ब्राइटन के सामने वन जीरो से लॉस किए। और उससे पिछले दो मैच इस टीम ने विन किए, एक एस्टन विला के सामने, एक न्यूकास्टल यूनाइटेड के सामने। और उन दो मैच में इसका जो परफॉर्मेंस था वो काफी शानदार था अटैक से लेकर डिफेंस तक। तो गाइस अब बात आती है आर्सेनल के जो करंट फॉर्म उसका अकॉर्डिंग जो फिलहाल के टाइम में जो परफॉर्मेंस है हम एक बार उस पर भी नजर डालते हैं। तो गाइस आर्सेनल ने करंटली खेले हैं छह मैच, जिनमें से चार मैच इस टीम ने विन किए, दो मैच लॉस किए। Attacking wise two goal per match score किया लेकिन डिफेंस से one point three goal per match score concede किया। कहने का मतलब ये टीम प्रत्येक मैच में गोल स्कोर कर देती है लेकिन डिफेंसिव वाइज भी कहीं ना कहीं ये टीम फिलहाल टाइम पर पर मैच में गोल कंसीड भी कर देती है। तो परफॉर्मेंस अटैकिंग वाइज अच्छा लेकिन डिफेंस थोड़ा सा डाउन है। अब गाइस बात करें जो पिछला मैच आर्सेनल लीड्स यूनाइटेड के सामने टू वन से मैच को विन करके आ रही है और उससे भी मुकाबले वेस्ट हैम यूनाइटेड के सामने टू वन से विन, और एक मैच मैनचेस्टर यूनाइटेड के सामने थ्री वन से विन और उससे भी मुकाबले चेल्सी के सामने टीम फोर टू से विन की है। तो गाइस रिसेंटली चार मैच में इस टीम का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी शानदार है अटैक से लेकर, लेकिन डिफेंस से कहीं ना कहीं गोल कंसीड कर देती है और उससे पिछले दो मैच इस टीम ने लॉस किए हैं। तो परफॉर्मेंस अगर दोनों टीमों का रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग देखा जाए तो काफी शानदार है अटैक से लेकर डिफेंस तक। तो फाइनल गाइस अब बात आती है अब इस मैच का स्कोर लाइन prediction क्या होना चाहिए। तो गाइस सबसे पहले हमने इन दोनों टीमों की पॉइंट्स टेबल पर नजर डाली, फिर हमने इन दोनों टीमों का हेड टू हेड मैचेस पर नजर डाली, फिर हमने इन दोनों टीमों की रिसेंट फॉर्म पर भी नजर डाली। अगर हम इन तीनों फॉर्मेट को एक साथ कंपेयर भी कर लेंगे कौन सी टीम का बेहतर परफॉर्मेंस रहा है इन तीनों फॉर्मेट में, तो गाइस पॉइंट्स टेबल का अकॉर्डिंग दोनों टीमों की जो पोजीशन है वो सेम लेवल की देखने को मिलती है। लेकिन हेड टू हेड का अकॉर्डिंग देखा जाए तो टोटेनहम का जो परफॉर्मेंस इस टीम के सामने वो काफी शानदार है और अपना होम मैच इस टीम के सामने गोल तक कंसीड नहीं करती। और आर्सेनल का जो परफॉर्मेंस है वो काफी डाउन है। ओके, रिसेंट फॉर्म का अकॉर्डिंग देखा जाए तो टोटेनहम का जो परफॉर्मेंस है अटैक से लेकर डिफेंस तक काफी शानदार है, लेकिन आर्सेनल का जो परफॉर्मेंस है अटैकिंग वाइज अच्छा है लेकिन डिफेंस थोड़ा सा डाउन है। तो कहीं ना कहीं आपको तीनों फॉर्मेट में टोटेनहम ही एक फेवरेट टीम देखने को मिलेगी, तो इसीलिए मैं टोटेनहम को एक फेवरेट टीम मान के चलता हूँ। तो फाइनल गाइज अब बात आती है अब इस मैच का स्कोर लाइन prediction क्या होना चाहिए। तो गाइज मैं मान के चलता हूँ कि कम से कम टोटेनहम इस मैच में आराम से दो गोल तो स्कोर कर ही दे और इस टीम के सामने शायद एक गोल डिफेंस से भी कंसीड कर दे, क्योंकि आर्सेनल का भी अटैकिंग वाइज परफॉर्मेंस अच्छा रहा है। तो मैं मान के चलता हूं कि इस मैच के स्कोर लाइन prediction अभी के लिए टू वन है और टू वन का prediction के अनुसार ही हम अपने ड्रीम इलेवन टीम क्रिएट करने वाले हैं ड्रीम इलेवन पर। उससे पहले हम बात भी करेंगे इन दोनों टीमों के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितने गोल निकाले हैं और कितने असिस्ट निकाले हैं। तो हम सबसे पहले जो नजर डालेंगे वो रहेगी टोटेनहम की टीम, फिर हम नजर डालेंगे आर्सेनल की टीम के प्लेयर्स के बारे में कि कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो सबसे पहले नजर डालते हैं टोटेनहम के प्लेयर्स के बारे में। उससे पहले दोस्त अगर आपको वीडियो आपको हेल्पफुल लगी यानी इन्फॉर्मेटिव लगी तो आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो हर रोज़ इस यूट्यूब चैनल पर कंटिन्यू लाता रहता हूँ। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और हाँ दोस्त, इस मैच की जो फाइनल टीम रहेगी वो आपको Telegram Channel पर मिल जाएगी। Telegram Channel का लिंक टॉप के कमेंट और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से आप Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हो। बात करते हैं सीधे मुद्दे की, प्लेयर वाइज की कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए। तो हम सबसे पहले नजर डालते हैं टोटेनहम के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस टोटेनहम की टीम तरफ फिलहाल के टाइम पर जो हाईएस्ट गोल डिग्री ह्योंग मिनशन इस टीम की तरफ से बीस गोल निकाल चुका है। मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर है, गोल प्लस असिस्ट दोनों में इसका कंट्रीब्यूट रहा है, तो इसलिए मैं अपनी टीम का कैप्टन भी और वाइस कैप्टन भी सजेस्ट कर सकता हूँ। ओके, हैरी केन है इस टीम तरफ से एज ए सेंटर फॉरवर्ड खेलेगा और इसको टीम में कैप्टन आप बना सकते हो। ये भी काफ़ी शानदार परफॉर्मेंस करता है, गोल भी करता है और असिस्ट भी निकाल लेता है, तो इंपॉर्टेंट प्लेयर है। डिजाइन क्लोसोविच की रिसेंटली परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है और एक न्यू साइनिंग है इस टीम के पास और ये असिस्ट पोटेंशियल काफ़ी हाई रखता है, तो इनको मैं टीम में सजेस्ट करने वाला, तो आप इनको ट्राई करके चल सकते हो। बाकी जितने और भी प्लेयर्स हैं उन सभी का भी आपके सामने रिकॉर्ड भी है, आप इनका भी स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो बात आती है जो इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए, तो हम नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट वाले प्लेयर्स आपके सामने हैरी केन है जो कि इस टीम तरफ गोल प्लस असिस्ट दोनों में कंट्रीब्यूट है। तो इस टीम तरफ डिजाइन क्लोसोविस्की जो कि पोटेंशियल रखता है असिस्ट करने की, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, तो इनको भी हैरी केन को भी ट्राई करना। ह्योंग मिनशन जो कि यही तीन प्लेयर हैं जो इस टीम की तरफ से मोस्ट वैल्यूएबल हैं, जो गोल और असिस्ट कंट्रीब्यूट करते नजर आएंगे आपको, तो इनको ट्राई करना। लुकास मोरा का खेलने का चांस थोड़े से डाउन रहेंगे, लेकिन बाकी जितने भी प्लेयर्स हैं उन सभी का भी आपके सामने रिकॉर्ड है, आप इनका भी स्क्रीनशॉट ले लेना। ओके, तो बात आती है जो सेकंड टीम है उसके जो प्लेयर्स हैं उनके बारे में कौन से प्लेयर ने कितना गोल और कितना असिस्ट किए, तो हम नजर डालते हैं आर्सेनल के प्लेयर्स के बारे में। तो गाइस असिस्ट मतलब आर्सेनल की तरफ से देखा जाए तो यहाँ से Bukayo Saka most valuable player है, काफ़ी परफॉर्मेंस इसका अच्छा है और ये फिलहाल टाइम पर पेनल्टी भी लेता है, तो एक इंपॉर्टेंट प्लेयर रहेगा, ट्राई जरूर करना। ओके, स्मिथ रो इस टीम तरफ से दस गोल कर चुका है, लेकिन खेलने का चांस थोड़े से डाउन है। मार्टिन ओडेगार्ड एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, डिफेंसिव पॉइंट देता है, गोल प्लस असिस्ट में भी इसका कंट्रीब्यूट रहता है। यहाँ से गैब्रियल मार्टिनेली ये भी ऐसा ही प्लेयर है जो कि गोल और असिस्ट में काफ़ी ज़्यादा कंट्रीब्यूट रहता है और डिफेंसिव पॉइंट भी निकाल लेता है। बाकी यहाँ से नकीटे भी है जिसने रिसेंटली प्रीवियस मैच में गोल किया है, लेकिन ज़्यादा ऐसा नहीं कि हर मैच में गोल करेगा, नब्बे मिनट खेलने का भी नहीं चांस है। बाकी जितने और प्लेयर्स उन सभी का भी आपसे रिकॉर्ड, आप इनका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ओके, तो यहाँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनको मैं राइट के टिक किया और उन्हें आप अपनी टीम में ट्राई करके चल लेना। अब बात आती है इस टीम तरफ से कौन से प्लेयर जिन्होंने असिस्ट प्रोवाइड किए, तो हम नजर डालते हैं असिस्ट वाले प्लेयर्स पर भी। तो गाइस असिस्ट में देखा जाए तो यहाँ से लेकाजेटे है जो कि इस टीम तरफ से सात असिस्ट निकाल चुका है, बुकायो साका जिसने छह असिस्ट निकाले, गैब्रियल मार्टिनेली जिसने पांच असिस्ट निकाले। मुझे यहाँ जो मोस्ट इंपॉर्टेंट लगे यहाँ से गैब्रियल और साका, इनको ट्राई करना करेंगे ही, प्लस में मार्टिन भी एक अच्छा प्लेयर है। अब यहाँ से Alexander Lacazette as a centre forward खेलेगा, अगर इसका गोल आया तो एक डिफरेंशियल चॉइस के रूप में आप ट्राई कर सकते हो, लेकिन आफ्टर लाइन ऑफ साइज में इसको टीममेट सजेस्ट भी कर लूँ, लेकिन अभी के लिए ड्रॉप। ओके, बाकी जितने भी प्लेयर्स हैं सभी का आप सामने रिकॉर्ड, आप इनका स्क्रीनशॉट ले लेना। अब बात आती है इस मैच की स्कोर लाइन prediction, हमने तो रखी है टू वन और टू वन का prediction का अनुसार क्या रहनी चाहिए इस मैच जो हमारी स्मॉल लीग टीम है ड्रीम इलेवन पर, तो सीधे नजर डालते हैं अकॉर्डिंग टू prediction इस मैच के ड्रीम इलेवन की टीम पर। तो गाइस बात करें सबसे पहले गोल कीपर, आपके सामने दो चॉइस देखने को मिलेंगे, एक यहाँ से लरोरिस देखने को मिलेगा, एक यहाँ से राम्सदाल देखने को मिलेगा। दोनों में से किसी को भी ट्राई कर सकते हो। अगर अटैकिंग वाइज देखा जाए तो दोनों टीमों का परफॉर्मेंस काफ़ी शानदार है, तो दोनों प्लेयर इस मैच में फिफ्टी फिफ्टी मैं मान सकता हूँ, दोनों प्लेयर में किसी को भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन मैं क्रेडिट को मेंटेन करते हुए यहाँ से आर्सेनल के गोलकीपर को टीम में ट्राई करके चला हूँ। ओके, तो यहाँ से आपके सामने जो डिफेंडर रहेंगे मैं सजेस्ट करूँगा तीन ही ट्राई करें। अगर आपको चार डिफेंडर ट्राई करना है तो टोटेनहम का करना, क्योंकि इसका ही चांस रहेंगे मैच को विन करने का। तो इसीलिए मैं यहाँ से टोटेनहम के रोमेरो को टीम में ट्राई करके चलूँगा, एरिक डायर को पिक करके चलूँगा और यहाँ से गैब्रियल को भी टीम में ट्राई करके चलूंगा आर्सेनल की तरफ से। बाकी अब यहाँ से टोटेनहम की तरफ से आपको इमर्सन भी देखने को मिलेगा, एक लो स्कोरिंग मैच में कैप्टन प्लस वाइस कैप्टन इन्हें बना सकते हो। ओके, यहाँ से सर्जियो भी देखने को मिलेगा जो कि एक इंपॉर्टेंट प्लेयर है, और यहाँ से बेन डेविस भी रहेगा, तो ट्राई करके चल सकते हो। लेकिन मैं अभी के लिए इन सभी को ड्रॉप करके चलाऊँ क्योंकि मुझे लगता है कि ये मैच थोड़ा सा कहीं ना कहीं हाई स्कोरिंग होगी, तो उस कंडीशन में इनको ड्रॉप करके चलाऊँ। बात करें मिडफील्ड में तो मेरी फर्स्ट चॉइस रहेगी बुकायो साका, मार्टिन ओडेगार्ड और होजबर्ग, ये डिफेंसिव पॉइंट अच्छे देता है, और यहाँ से क्लोसेविस्की, इनको भी टीम में ट्राई करके चलेंगे। लेकिन जो इंपॉर्टेंट प्लेयर जिनको मैं किसी भी कंडीशन में अभी के लिए ड्रॉप नहीं कर सकता उनको मैं अभी के लिए पिक करके चलाऊँ। और यहाँ से गैब्रियल मार्टिनेली, अब खाका का जो परफॉर्मेंस रहेगा वो सिर्फ और सिर्फ डिफेंसिव रहेगा, अटैकिंग पोजीशन पर कम रहेगा। ओके, तो यहाँ से बाकी जितने और प्लेयर्स हैं वो सभी ऐसे ही हैं, और यहाँ से होजबर्ग भी सिर्फ और सिर्फ डिफेंसिव पॉइंट देगा, इतना गोल पोटेंशियल है नहीं। लेकिन अगर ट्राई करना चाहते हो तो वो बात अलग आप कर सकते हो। लेकिन जो आपके सामने अदर चॉइस देखने को मिलेंगी, हैरिसन मतलब ह्योंग मिनसन और यहाँ से हैरी केन, तो मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर है, दोनों प्लेयर को टीम में ट्राई करेंगे, plus as a captain vice captain इनको आप टीम में ट्राई करके चला सकते हो। लेकिन जो अदर चॉइस रहेंगे आपको ग्रैंड लीग के लिए, तो आपके सामने नकीटे है और यहाँ से लेका जेटे है, तो इन दोनों को भी ट्राई कर सकते हो। लेकिन अगर हम यहाँ से क्रेडिट थोड़ा सा मेंटेन करते हैं ना तो भी नहीं हो पाता। तो चलिए अभी के लिए हम किसी न किसी एक प्लेयर को तो ड्रॉप करेंगे ही करेंगे, क्योंकि भैया क्रेडिट हमें मेंटेन करना है, तो यहाँ से गैब्रियल ड्रॉप, और हमें सिर्फ और सिर्फ चाहिए हल्का प्लेयर जिसकी क्रेडिट भी कम हो और अच्छा प्लेयर भी हो। ओके, तो हम मान चलते हैं कि यहाँ से तान गंगा खेलेगा। ओके, तान गंगा खेलेगा तो ट्राई करेंगे, और फिर एक प्लेयर और ड्रॉप करना है, हम किसको करें, मैं सोच रहा हूँ गैब्रियल को ड्रॉप करें, और अभी के लिए हम हैरी केन को ड्रॉप नहीं कर सकते, और हमें पिक करना है डिफेंसिव प्लेयर वाला, मतलब जो डिफेंसिव पॉइंट दे जाए। जैसे कि हमारे पास इलमैन नहीं है, मतलब इल नहीं है, ये अच्छा प्लेयर है, लेकिन याद रहे अभी के लिए हम सिर्फ और सिर्फ क्रेडिट को मेंटेन करने हैं। लेकिन लाइनअप आने के बाद जो प्लेयर की पोजीशन रहती है उसके अनुसार ड्रॉप करने में मज़ा ही कुछ अलग आता है, क्योंकि वहाँ से पता चलता है कि गोल कौन सा प्लेयर का आने का सबसे ज़्यादा चांस है, उसका अकॉर्डिंग टीम में ट्राई करेंगे। बात करें कैप्टनसी की, तो ऑब्वियस कैप्टन रहेगा यहाँ से हैरिसन, ओके मतलब ह्योंग मिनसन, यार हैरी केन का नाम से हैरी हैरी सुनता हूँ। और वाइस कैप्टन की बात की जाए तो हैरी केन भी अच्छी चॉइस है आपके सामने, और आपके सामने जो अदर चॉइस है बुकायो साका है। लेकिन मैं यहाँ से कैन को अपनी टीम में वाइस कैप्टन बना के चलाऊँ, क्योंकि असिस्ट पोटेंशियल भी है प्लस गोल भी, और ये इस टीम की तरफ से कहीं ना कहीं एक अच्छा प्लेयर है, एक मतलब पेनल्टी लेता, तो इसलिए मेरी टीम का प्रीव्यू कुछ इस प्रकार आपको दिखाई देगा। ये सिर्फ और सिर्फ रिकॉर्ड के बेस के अनुसार टीम है, लेकिन जो फाइनल टीम रहेगी ना वो आफ्टर लाइनअप की कौन सा प्लेयर कौन सी पोजीशन खेलेगा, अटैकिंग पोजीशन खेलेगा वो या डिफेंसिव पोजीशन खेलेगा, उसके अनुसार जो फाइनल टीम रहेगी मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा। टेलीग्राम चैनल का लिंक टॉप के कमेंट और इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना। लेकिन याद रहे, अगर आपको वीडियो हल्की सी भी इन्फॉर्मेटिव लगी ना तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इतने के लिए टेक केयर एंड बाय। अब आप सोच रहे होंगे यार इसमें तो क्रेडिट की प्रॉब्लम है तो कैसे सोल्व होगी, लाइनअप आने के बाद जरूर सोल्व हो जाएगी। अब आफ्टर लाइनअप जो टीम रहेगी टेलीग्राम चैनल पर हम पोस्ट कर देंगे। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर बाय।